Hello guys, आजो को वीडियो मां मता पायर लाई Mechanics of Struck को Parallelogram Law of Force बाद नुमेरिकल ले आएको चाहिए Q1 मा आएको चाहिए Two forces act at an angle of 120 degree The bigger force is 40 Newton and resultant is perpendicular to smaller force Find the smaller force, use parallelogram law of force बाद लेको चाहिए यहाम तो forces act at an angle of 120 degree यहड़ा force अम्रो P बाओयो हाई ना यहड़ा force Q यहाम आम ले bigger force P लाई माने कुछ होँए ना smaller force Q आम ले Q जे फाइन होने पर साहिए मैं लेहरते हों चाहिए तो तो पायर लाई Let bigger force BP and smaller force B Q आई अब यहाम आम ले एंगल खज लेको चाहिए तो 120 degree आई द्विटा force B को अंगल 120 degree देको चाहिए ना तेसे गरी यहां कि बाने की चाहिए तो resultant is perpendicular to smaller force आई यह बाने काम रो resultant बाया यहाँ चेके ता perpendicular साहिए 90 degree उनी बाया ना smaller force को नो तो Q आई ना यह संगा 90 degree बाया यहाँ तेसे गरी आमला यह धुटा force बिच को अंगल जे 120 degree देको बाया यह फोर्स मने काती उनी बाया था 120 degree माइनस 90 degree गर्दा है रही 30 degree यह अब अब वी नो दाट क्यों चाहिए ता tan beta equals to q sin theta divided by p plus q cos theta अब यह सामर बिटा बने को चाहिए यह बिगर फोर्स ले रिजल्टिंग सामगा बनागवा 30 degree यह यह ना tan 30 degree equals to q बने को के चाहिए यह आमरो फाइन गर्णनू पदनी यह ना q sin theta बने को चे अब यह दुटा force बिचको अंगल यह काती हुन चाहिए 120 degree 120 degree divided by p बने को आमरो बिगर फोर्स काती होता 40 newton गिबन चाहिए यह यह लेओ यह ना cos 120 degree यह थिता बने को 120 degree अब 10 30 degree बने को की होता 10 30 degree बने को 1 by root 3 बाओ यह ना 1 by root 3 अनि q into sin 120 degree बने को sin 120 बने को 60 बने ची root 3 by 2 root 3 by 2 divided by 40 इसे गरी आमरो cos 120 degree बने कोजी की होंचा था minus 1 by 2 होंचा है minus 1 by 2 q जस्ता कोशती है रेखिए इसे गरी 1 by root 3 equals to root 3 by 2 q into 1 by यहला मेंली चुटे रपट लिखे है यह 1 by क्योंचा 18 into 2 14 into 2 80 minus q by 2 अब इसमा यह 2 बने को माती जानचा बने ची यह रही हो cancel out उनी बाहर हो है ना क्यों नी बता होगा 1 by 3 यह मुल्टिप्राया मुचा यहता equals to q divided by 80 minus q अब अब 3 q यहता गायो है ना equals to 80 minus q यहता 4 q equals to 80 q यहता क्या आया था हम्रो 20 आयो है 20 newton 20 newton 20 newton आयो therefore smaller force is 20 newton 20 newton आयो है एसे के री question no.2 मार आयो है find the angle between 2 equal force 2 इता equal force विसको angle find गाननो पर यह when the resultant is P and P by 2 1st मा resultant P बाख बेला करूं भी ता यहनो दो इता equal force विसको आयो P देखो साही ना resultant पनी 1st number माची P resultant पनी P नहीं मनीची 3 ते आम्रो P P P उनीपा विसको आयो we know that we know that we know that resultant resultant को e square विसको e square plus 2P Q cos theta plus Q e square और resultant वनीगा P साही P स्कोर विसकोर अब 思ह स्फफ्सकेट ना फ्ल्सm स्फफ्सकेट कारचिया सब्सकेट मेर सबहें बारिक हाँ ना के मांगे हुँँचा 2p² cos theta equals to minus p² यह p² रहे यह p² नी cancel out बने पसे cos theta बने को आमरो कियो निवालो minus 1 by 2 अब cos theta equals to minus 1 by 2 बने को cos कती बता cos 120 degree आये एसमा आमरो theta बने को कती आयो 120 degree अब यह एंगल कती निकली है आमरो 120 degree है therefore angle between 2 equal force is 120 degree एसमा और को सावब यह आमरो और को बने का आमरो p by 2 साई आप पी बाइटू बाका बेला करने पार है we know that 2 ता इकल अप्रस्वाई नि रिस नग्यपी बाइटू साई की बाइटा आटा आपी बाइटू साई प्लास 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 कमल लिवाई था 2p2 कमल लिवनी की होंचा 1 प्लास कस ठीटा बांकी रहांचा बने बच्छी p2p2 cancel out उनिवाई अनि की होंचा ता आमरो 2 लाइए थाले हों बने ची 1 by 0.28 equals to 1 plus cos ठीटा अब कस ठीटा लाइकले पारों 1 by 8 minus 1 उनिवाई ना यो गटा कति यहोंचा ता आमरो 1 minus 8 उनिवाई यालो minus 7 by 8 होंचा अब एसमा आमरो ठीटा वने की होंचा cos inverse minus 7 by 8 होंचा यह ता पहले क्याकुलेटर मा आनुबवनी काति यहोंचा ता 151.044 डिग्री होंचा यहोंचा यह यह आमरो यह काति बिन ले जाता 151.044 डिग्री होंचा यह गटा फोर्स विचको अंगल between to equal force s when resultant is p by 2 is 5, 151.044 Deg.